हेलो एव्रीवन स्वागत आपका मेरे चैनल पर मैं आज आप लोगों को आराइट के साइवबाद के स्टेशन की कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन और अपडेट देने वाला हूं तो स्टार्ट करते हैं आज के अपनी इस वीडियो को यह है साइवबाद का स्टेशन और इस स्टेशन से पहले की साइड में मतलब आनन्द व्यार की साइड में यहां पर जो इलेक्टिसिटी के पोल्स हैं उनके उपर अब देख सकते हो यहां पर ओवरहेड एक्क्यूपमेंट्स को लगाने का जो काम है वो स्टार्ट हो चुका ह यहां पर भी देख सकते हो टीम काम कर रही है ओवरहेड एक्क्यूपमेंट्स को लगाने का आगे की साइड के जो इलेक्टिसिटी के पोल्स हैं उनके उपर ओवरहेड एक्क्यूपमेंट्स को लगाने का जो काम है वो कॉम्पलीट भी हो चुका है और इस्टेशन से पहले यहां पर लैब साइड का जो ट्रैक है उसको बिचा दिया गया है और इस्टेशन से पहले यहां पर यह लगाई गई है दो सिगनल लाइट्स और साहिवरबाद के स्टेशन के प्लेटफॉर्म की जो फ्लोरिंग का काम था वो अब पूरी तरीके से यहां पर कम्पलीट हो चुका है और इस्टेशन के ऊपर की साइड में जो शैड बनाया जाएगा उसका यहां पर जो स्ट्रक्चर बनाया जा रहा था तो स्टार्टिंग वाले एरिये में इस साइड में देख सकते हैं यहां पर अभी पोल्स को नहीं लगाया गया लेकिन इस्टेशन के बीच में और दूसरी वाली साइड में यहां पर इस्ट्रक्चर के पोल्स को लगा दिया गया और उनको आपस में कनेक्ट भी कर दिया गया और इस्टेशन से आगे की साइड में गाजियबाद की साइड में भी यहां पर जो track बिशने का काम है वो start हो चुका है और यहाँ पर यह जो shed होगा station के ओपर इसकी height station के दौनों साइड में ज़्यादा होगी और बीच में कम होगी और जब यहाँ पर shed बनके ready हो जाएगा तो उसके ओपर solar panels को भी लगाया जाएगा और station के ओपर जो दौनों साइड का track होने वाला है उसको बिच्छाने का जो काम है वो पूरी तरीके से यहाँ पर अब complete हो चुका है टॉप एंगल से भी देख सकते हैं यहाँ पर platform की जो flooring का काम है वो पूरी तरीके से यहाँ पर complete हो चुका है अब और इस station के concourse level की flooring का जो काम है वो भी पूरी तरीके से अब complete हो चुका है और concourse level के उपर ticket vending machine के साथ-साथ basic amenities भी होंगी और यह रखे हुए है यहाँ पर escalator एक नीचे की साइड में रखा हुआ है और एक उपर की साइड में और यह बनाई गई है यहाँ पर stairs तो यहाँ पर आपको हर platform के उपर एक lift, दो escalator और तीन stairs देखने को मिलेंगी और lift को इतना बड़ा बनाया जाएगा अगर medical emergency होती है तो उसके अंदर stretcher को आराम से लेके जाया जा सके और साइवरबाद के इस RRTS के station को UP roadway के डीपो के साथ भी connect किया जाएगा और वोरा पीछे की side में साइवरबाद का railway station और यहाँ पर बनाया जारा एक ये entry और exit point station का और दूसरा entry और exit point इस side में बनाया जारा road को cross करके वसंदरा की तरफ और यह है RRTS का casting yard और यह जो station बनाया गया है यह पूरा single plur पर बनाया गया है और इसको इस तरीके से design किया गया है कि यह जमीन पर कम से कम जिगे घेरे और यहाँ पर जितनी जगे available थी उसका अच्छे से use हो जाए यह है plur number one और इस station के लिए total 15 plur बनाया गया है और इन plur की जो height है वो है 10 meter की और जो platform की height है वो है 17 meter की और उपर की side में platform के उपर automated screen doors लगाए जाएंगे ताकि कोई passenger track पर ना कोदे और यह तब ही open होंगे जब train station पर आके रुकेगी same वैसे ही जैसे दिल्ली metro के कुछ stations पर होता है तो बस इस वीडियो को करते हैं ही पर खत्तम उमीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक देदा अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को करना सस्क्राइब मैं मिलता हूँ अब आप लोगों से next वीडियो में अगर आप लोगों से लगियो में